ओम शांति।
हर एक की तकदीर है तो कल्प पहले वाली, फिर भी बाप पुरुषार्थ कराते रहते हैं। देखो ये तो मालूम है कि कल पहले जो हुआ वैसे होगा, लेकिन ये नहीं पता ना क्या हुआ है कल पहले। कहीं पूछते हैं कि कल पहले तो जो होगा वही तो होगा ना, फिर हम पुरुषार्थ क्यों करें? पर आपको पता तो है नहीं कल पहले क्या हुआ था, तो इससे अच्छा पुरुषार्थ कर लो, ये तो पता रहेगा कल पहले मैंने पुरुषार्थ किया था। नहीं सब ये सोचते हैं अरे हमें क्या पता, हमारे नहीं पता ना, अभी आज पता चल रहा है। मान लो आज का दिन शुरू होता है, अब कल पहले आज के दिन आप बहुत सोए थे, सारा दिन सोए हुए थे। आपको किसी ने आके कहा आपके कान में कि कल पहले तुम आज के दिन बहुत सोए थे, तो आप ट्राई करके देखना आप सो पाओगे? नहीं पता ना, क्या पता बहुत अच्छा पुरुषार्थ किया था, आज के दिन आपने बहुत ऐसी एक्टिविटीज की थी, बहुत आगे बढ़ चढ़कर आपने जो रुके हुए कार्य थे वो पूरे किए थे, तो पता है किसी को? तो आज जब आपके सामने है, आप वो करें जो आपको श्रीमत कहती है, तो कल पहले भी आपने श्रीमत पर मान चला था। Baba जानते हैं कि सब नंबरवार हैं, फिर भी पुरुषार्थ करा रहे हैं ना, युक्तियां बता रहे हैं, रोज समझा रहे हैं। मालूम है Baba को सब अपने नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ही सीखेंगे, सबकी बुद्धि अपनी अपनी है, कितना भी किसको समझाने की कोशिश करो फिर भी नहीं समझते, पर Baba पुरुषार्थ कराते रहते हैं। पता नहीं कब कौन किस बात पर समझ जाए, एक धक से एक ही पॉइंट इतना अच्छे से क्लियर हो जाए कि सारे पॉइंट क्लियर हो जाए। कई बार हम एक, किसी एक पॉइंट पर उलझे रहते हैं और सारे पॉइंट मूंझे रहते हैं, और कभी-कभी एक पॉइंट सुलझ जाने से पूरा जीवन सुलझ जाता है। बताओ तो क्यों ना रोज परमात्मा महावाक्य सुनकर, उनकी युक्तियां सुनकर उनको अप्लाई किया जाए और फिर जीवन को आगे बढ़ाया जाए। तो फिर उसके बाद आप कहना अब मैंने वही पुरुषार्थ कर लिया जो कल पहले किया था। ये लास्ट का पॉइंट है, ये जो पुरुषार्थ करते हैं उसके लिए पॉइंट नहीं है, ये पुरुषार्थ करने के समय का पॉइंट नहीं है कि कल पहले जो पुरुषार्थ किया था, ये लास्ट का पुरुषार्थ के समय का पॉइंट है, लास्ट का पार्ट। क्लियर? जैसे कोई पेपर देने जाता है, तीन घंटे में उसको सब कुछ करना होता है, पूरे साल का लेखा जोखा उसको निकालना होता है, लेकिन जब वो तैयारी कर रहा होता है ये थोड़ा सोचता है सारे साल तो कुछ किया नहीं, अब क्या कर सकूंगा। वो यही सोच के करता है कि अभी तो मैंने मेहनत करी है, चलो बाकी जो भी देखा जाएगा। तो करता है कि नहीं करता है मेहनत?
ऐसे हम कह दें कल पहले हुआ ही नहीं है और मान के बैठ जाएं तो ऐसे थोड़ा। ये पुरुषार्थ का समय है। प्रारब्ध पुरुषार्थ पर निर्भर करती है, प्रारब्ध पर पुरुषार्थ नहीं। इसीलिए Baba बार बार कहते हैं मैं तो अपना पार्ट अच्छे से बजा रहा हूं, तुम्हें पुरुषार्थ कराने के लिए युक्तियां बता रहा हूं। मैं खुद कितना पुरुषार्थ करता हूं, तुम्हें एक छोटी सी बात समझाने के लिए सोचो कितनी युक्तियां, कितने तरीके से तुमको बेसिक चीजें ही सिखाई जाती हैं। तुम्हारे मैनर्स कैसे होने चाहिए, तुम्हारा स्वभाव संस्कार कैसा होना चाहिए, तुम खुद सोच में कैसे होने चाहिए। ओके, है ना वंडरफुल। तुमको आप समान बनाने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। हर एक की तकदीर है तो कल पहले वाली, फिर भी बाप पुरुषार्थ कराते रहते हैं। यह नहीं बता सकते कि आठ रतन कौन बनेंगे। किसी के यहाँ नहीं लिखा हुआ कि ये आठ में से कौन सा रतन है। हाँ, उसका पुरुषार्थ लास्ट में ये चीज को प्रत्यक्ष कर देगा कि ये वो रतन है, बाकी किसी का नहीं पता लगता। इसीलिए आज किसी को देखो तो नंबर वन दिखाई देते हैं, उनका पुरुषार्थ देखकर ऐसे लगता है वाह, और फिर अगर दो चार दिन के बाद देखो उनकी ऐसी एक्टिविटी हो चुकी होती है तो कहते हैं अरे ये तो किसी नंबर में भी नहीं आते हैं। क्योंकि जर्नल वे में भी श्रीमत के हिसाब से देखा जाता है तो महसूस हो जाता है कि इनका स्वभाव संस्कार जो है वो नंबरों वालों में भी नहीं है, तो बाहर निकल गए, तो नहीं बता सकते। तो यह नहीं बता सकते कि आठ रतन कौन बनेंगे, बताने का पार्ट ही नहीं है। आगे चल तुम अपने पार्ट को भी जान जाएंगे। जो जैसा पुरुषार्थ करेगा ऐसा भाग्य बनाएंगे। ओके।
ओम शांति।